Hello friends, once again I am gonna welcome you all to Annipal films. तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आ गई हूँ आप सभी के साथ इंटरेस्टिंग सी मूवी को लेकर। सो गाइस, मूवी के ट्विस्ट एंड टर्न्स को एंजॉय करने के लिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें। प्लीज हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो जरूर करें और comment करना तो बिल्कुल ना भूलें, बिकॉज आपका एक लाइक हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन प्रोवाइड करता है। तो आइए without any delay I am gonna start the explanation. कहानी शुरू होते ही हम एक बीच का सीन देख पाते हैं जो कि दिखने में बहुत ज्यादा खूबसूरत नजर आ रहा था, लेकिन यहाँ दूर दूर तक जेरेड और रेन के अलावा कोई नजर नहीं आ रहा था। ये दोनों इस बीच पर अकेले बैठकर नेचर का आनंद ले रहे थे। आपको बता दूं, रेन और जेरेड दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं। दरअसल ये दोनों यहाँ पर स्विमिंग करने के लिए आए हैं और अब देखते ही देखते दोनों पानी में छलांग लगा देते हैं और इस मोमेंट को बहुत एंजॉय करते हैं। थोड़ी देर के बाद हम क्या देखते हैं कि रेन अपने कमरे में अकेली बैठी हुई है और अचानक से उसकी आंखों से काले रंग का पानी निकलने लगता है। रेन ये देखकर काफी हैरान हो जाती है और वो अपने पास में ही रखे आई ड्रॉप्स को चेक करने लगती है। आपको बता दूं, रेन एक आई ड्रॉप बनाने वाली कंपनी की मालकिन है और साथ में उसका पार्टनर सैम है। दरअसल रेन काफी दिनों से खोज में थी और कहीं न कहीं अब उसका आविष्कार सफल होता दिखाई दे रहा था। दरअसल रेन ने एक स्पेशल टाइप का आई ड्रॉप बनाया था और इस आई ड्रॉप का नाम था OtherLife. आपको बता दूं, ये स्पेशल इसलिए था कि इसके एक ड्रॉप जैसे ही आप अपनी आंखों में डालेंगे, आप एक जगह पर बैठे बैठे ही अपनी आंखों के थ्रू अपनी मनचाही जगह पर घूम सकते हैं, उन सारे नज़ारों को अनुभव कर सकते हैं जिन्हें आप बहुत ही पास से देखना चाहते हैं। और खास बात तो ये थी कि आप तो एक जगह पर बैठे ही रहेंगे, लेकिन आपकी आंखें आपको हर उस जगह पर ट्रैवल करवाएंगी जहां पर आप जाना चाहते थे और कुछ देर के लिए अपनी लाइफ में अच्छे अनुभव ले सकते थे। लेकिन इस वक्त सबसे पहले रेन ये टेस्ट अपने ऊपर करना चाहती थी। वो अपने ऊपर ये सारे टेस्ट पायरॉट की देखरेख में कर रही थी, पायरॉट जो कि उसी की कंपनी में काम करता है। लेकिन ये टेस्ट वो एक और शख्स के ऊपर आजमा रही थी, वो था उसका भाई। दरअसल उस दिन जब ये दोनों पानी में स्विमिंग कर रहे थे तो सडन रेन का ब्रदर पानी में डूबने लगता है। रेन ने किसी भी तरह उसे बचा तो लिया था, लेकिन अभी भी वो पूरी तरह से स्टेबल कंडीशन में नहीं था, क्योंकि दिमाग पर कुछ गहरा असर होने के कारण वो इस वक्त कोमा में चला गया था। रेन इन सारी चीजों के लिए बहुत सैड थी, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि अगर उस दिन हम दोनों बीच पर ना गए होते तो आज मेरा भाई सही सलामत होता, और वो अपने भाई की हालत की जिम्मेदार खुद को मानती थी। अब रेन अपने आई ड्रॉप का इस्तेमाल करके पहाड़ों की दुनिया में आराम से स्केटिंग कर रही थी और बहुत ज्यादा एंजॉय कर रही थी। तभी अचानक से रेन कुछ नोटिस करती है। वो ये देखती है कि एक ही इमेज बार बार रिपीट हो रही है। वो समझ जाती है कि उसकी टेक्नोलॉजी में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो चुका है। उसे ऐसा लग रहा था कि शायद कोई कोड उल्टा पड़ गया है, और जब वो चेक करती है तो उसे पता चलता है कि पिछले छह दिनों से वो इसी इमेजिनेशन की दुनिया में थी। लेकिन अब भी रेन ने हार नहीं मानी थी, क्योंकि वो अपने ऊपर टेस्ट करके इन सारे फ्लॉज को दूर करना चाहती थी और इस टेक्नोलॉजी को पूरी दुनिया के सामने लाना चाहती थी, ताकि लोग अपनी बिजी लाइफ से थोड़ा सा आनंद ले सके और कुछ मिनट के लिए अपने जीवन को अपने तरीके से जी सके। अब रेन उस प्रोग्राम को ठीक करने में लग जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम सैम को देखते हैं, जो कि रेन की कंपनी में पार्टनर था। हम क्या देखते हैं कि उसने रेन के इस आइडिया को चुरा लिया है और वो इस OtherLife के आई के बारे में सबको प्रेजेंटेशन दे रहा है, वो भी रेन को बताए बिना। और जैसे ही ये बात रेन को पता चलती है, वो सैम के ऊपर बहुत नाराज़ होती है। वो सैम से नाराज़ होते हुए कहती है कि तुम जो भी कर रहे हो इमीडिएटली उसे बंद कर दो। अब वो पायराउट के साथ लग जाती है उस प्रोग्राम को ठीक करने में और जल्द ही वो सफलता भी हासिल कर लेती है। वो प्रोग्राम को ठीक करके बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तो इसीलिए सबसे पहले वो अपने भाई से मिलने जाती है। जहाँ पर वो क्या ऑब्जर्व करती है कि उसका भाई आँखें ब्लिंक कर रहा है और वो इमीडिएटली इस बारे में डॉक्टर को इन्फॉर्म करती है। जहाँ पर डॉक्टर्स रेन से कहते हैं कि कोमा में गए इंसान का ये सब करना नॉर्मल बात है। हम इससे ये प्रिडिक्ट बिल्कुल नहीं कर सकते कि वो इंसान ठीक हो रहा है। रेन वहाँ से निकलकर सीधा अपने फादर से मिलने जाती है। वो सबसे पहले अपने फादर को OtherLife के बारे में बताती है। दरअसल उसके फादर एक प्रोफेसर हैं। वो अपने फादर से कहती है कि मैं OtherLife का टेस्ट अपने भाई यानी कि जेरेड पर करना चाहती हूँ। वो अपने फादर से कहती है कि मुझे पूरा विश्वास है कि मैं इसकी मदद से अपने भाई को ठीक कर पाऊँगी। लेकिन उसके फादर इस बात से बिल्कुल एग्री नहीं थे। वो इन सारी चीज़ों में अपनी असहमति बताते हैं और तो और रेन को कुछ खास सपोर्ट भी नहीं करते। अपने फादर की इस तरह की बातें सुनकर और उनका ऐसा बिहेवियर देखकर रेन बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। वो गुस्से में अपने फादर से कहती है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि आप जेरेड को ठीक होते हुए नहीं देखना चाहते। रेन की गुस्से भरी बातें सुनकर उसके पिता खामोश रहते हैं और फिर थोड़ी ही देर में वहाँ से चले जाते हैं। रेन निराश होकर वहाँ से अपने ऑफ़िस आ जाती है, जहाँ पर वो क्या देखती है कि सैम और पायरॉन मिलकर अदर्स लाइफ के प्रोग्राम को चेक कर रहे हैं। तभी पायरॉन रेन से सवाल करता है कि हमने आपस में मिलकर जितने कोड डिस्कस किए थे, तुमने तो उससे कहीं ज़्यादा कोड इम्प्लीमेंट किए हैं। वो उससे कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आखिर तुम अदर्स लाइफ के प्रोग्राम को इतना ज़्यादा पावरफुल क्यों बनाना चाहती हो। इस पर रेन इस बात को लेकर डिनाई करती है। वो इन दोनों से कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो बस टेस्ट कर रही हूँ। वो कहती है कि मैं बस सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करके देखना चाहती हूँ और इसे पावरफुल बनाने जैसी कोई बात नहीं है। अब थोड़ी देर बाद जब सैम और रेन अकेले होते हैं, तभी सैम रेन को एक आइडिया देता है। वो उससे कहता है कि मेरे पास एक आइडिया है। रेन के पूछने पर सैम बताता है, क्यों ना हम इस प्रोग्राम को गवर्नमेंट को भेज दे और हमारा कहना ये होगा कि वो इसे वर्चुअल Jail की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि इस प्रोग्राम के थ्रू वो किसी भी इंसान को आसानी से कैद कर सकते हैं और इसको वर्चुअल करने से जब बाहरी दुनिया में कुछ मिनट ही गुजरे होंगे, बल्कि वर्चुअल दुनिया में बहुत सारा समय बीत चुका होगा। सैम ये भी कहता है कि अगर हमने ऐसा किया तो हमें बहुत सारे पैसे भी मिलने वाले हैं। लेकिन रेन को ये आइडिया बिल्कुल पसंद नहीं आता, इसलिए वो सैम से साफ़ मना कर देती है। एक दिन रेन अपने बॉयफ्रेंड डैनी के पास जाती है, जहाँ पर वो उसे इसी आई ड्रॉप के थ्रू वर्चुअल दुनिया की सैर करवाती है और डैनी को ये सब देखकर बहुत मज़ा आता है। वो उस मोमेंट को बहुत एंजॉय करता है। वो डैनी को ये सारी चीज़ें अपनी प्रेजेंस में करवा रही थी। तभी रेन कुछ देर के लिए बाहर चली जाती है और इधर डैनी और भी ज़्यादा क्यूरियस हो जाता है। वो क्या देखता है कि वहीं टेबल पे और भी बहुत सारे आई ड्रॉप्स हैं। तभी उनमें से वो एक आई ड्रॉप उठाता है और उसे अपनी आँखों में डाल लेता है। लेकिन ये क्या, वर्चुअल दुनिया की सैर करने के बजाय उसे तो दौरे पड़ने लगे थे। उसकी चिल्लाने चीखने की आवाज़ सुनकर रेन भागकर अंदर आती है और इमीडिएटली एंबुलेंस बुलाती है। दरअसल ये आई ड्रॉप जो डैनी ने अपनी आँखों में डाली थी, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल थी और ये रेन ने अपने भाई जेरेड के लिए बनाई थी। ये किसी नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के लिए नहीं थी।
रेन डैनी की ये हालत देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। वो उसे बचाने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन अंत में वो हार जाती है, यानी कि डैनी की डेथ हो चुकी थी। सैम को जैसे ही इसकी खबर लगती है, वो रेन के ऊपर बहुत गुस्सा करता है। वो उससे कहता है कि मुझे पता था कि तुम ऐसा कुछ ज़रूर करोगी, इसीलिए मैं तुम्हें बार बार पावरफुल आई ड्रॉप्स बनाने के लिए रोक रहा था। रेन सैम की इतनी कड़वी बातें सुनकर भी खामोश रहती है, वो कुछ भी नहीं कहती। दूसरी तरफ़ हम क्या देखते हैं कि इस घटना की वजह से गवर्नमेंट ने इनके सारे आई ड्रॉप्स को बैन कर दिया था और इनकी कंपनी पर बहुत सारे आरोप लगा दिए गए थे। लेकिन सैम खुद में एक पावरफुल इंसान था, इसलिए अकेला ही वो डायरेक्टली गवर्नमेंट से डील कर लेता है। और फिर क्या था, कंपनी पर लगे सारे आरोप मिट चुके थे। और डील की बात सुनकर तो आप हैरान ही रह जाएँगे। दरअसल सैम ने गवर्नमेंट से ये डील की थी कि वो रेन को एक साल तक इसी वर्चुअल जेल में कैद कर देंगे, ताकि वो पूरी तरह से अपने दिमाग को ठीक कर सके। सैम ने ये सब कुछ रेन की एब्सेंस में किया था, क्योंकि ज़्यादातर आरोप रेन के ऊपर थे, इसलिए रेन भी बदले में कुछ नहीं कर सकती थी। और अब ना चाहते हुए भी रेन को गवर्नमेंट के सारे ऑर्डर्स को फॉलो करना पड़ता है। अब रेन को कैद करने के लिए एक टेस्टिंग रूम में ले जाया जाता है, जहाँ पर पायरॉन उसे वर्चुअल दुनिया में कैद करने के लिए उसके आँखों में आई ड्रॉप डालता है और आई ड्रॉप डलते ही वो एक अजीब सी जगह पर कैद हो जाती है। दरअसल वो एक रूम था, जहाँ पर कुछ खाने की चीज़ें थी, लेटने के लिए मैट थी और एक पेन पेपर था। रेन पूरी तरह से अपने आप को यहाँ कैद पाती है। वो एक ही जगह पर अपने आप को बंद पाकर कुछ ही समय में बहुत ज़्यादा परेशान होने लगी थी। वो किसी भी हाल में यहाँ से निकलना चाहती थी, लेकिन ये सब कुछ तो सैम के हाथ में था। रेन हर दिन अपने सामने लगी बड़ी सी स्क्रीन को देखती रहती थी। दरअसल इस स्क्रीन से उसे टाइम का पता चलता था। दरअसल इस स्क्रीन पर उसे ये पता चलता था यहाँ उसे अभी और कितने दिन गुजारने हैं। तो फाइनली देखते ही देखते काफ़ी दिन गुजर चुके थे और एक साल होने को था। और आज रेन बहुत खुश थी क्योंकि आज उसका एक साल यहाँ पूरा हो चुका था, यानी कि उसकी सजा पूरी हुई। अब वो इस वर्चुअल दुनिया से निकलकर बाहर आ सकती है और पहले की तरह अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकती है। लेकिन ये क्या, रेन जैसे ही स्क्रीन पर देखती है, समय पूरा होने के बावजूद भी रेन एक बार फिर से उसी दुनिया में कैद हो चुकी थी, यानी कि टाइमर स्टार्ट से शुरू हो चुका था। रेन ये देखकर बहुत घबरा जाती है। उसे पता चल चुका था कि ये सब कुछ सैम और पायरॉन मिलकर कर रहे हैं। रेन मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। वो अपनी चारों तरफ़ रखी चीज़ों को तोड़ने लगती है और फिर एक डोर को तोड़कर वहाँ से बाहर की ओर आ जाती है, जहाँ पर उसे एक स्टोर रूम नज़र आता है। वहाँ पर चारों तरफ़ बहुत सारी खाने पीने की चीज़ें थी। तभी वहाँ उसकी नज़र कुछ कैमरास पे पड़ती है और कुछ मॉनिटर्स पर भी। वो ये समझ जाती है कि वो वर्चुअल दुनिया की कैद में नहीं है, बल्कि उसे असल दुनिया में कैद किया गया है और कोई ना कोई पर्सन बैठकर उसे यहाँ से मॉनिटर करता रहता है। उसके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स चल रहे थे कि आखिर सैम ने उसके साथ ऐसा क्यों किया, उसे आज तक धोखे में रखा। तभी वहीं का डोर खुलता है और वहाँ से अंदर आता है गार्डन। बिना कुछ सोचे उसे चकमा देकर वहाँ से भाग निकलती है। वो तुरंत ही कार में बैठती है और वहाँ जाते हुए क्या देखती है कि बाहर OtherLife के बहुत सारे पोस्टर्स लगे हुए हैं। वो सबसे पहले भागकर अपने ऑफ़िस में जाती है, जो कि पूरा खाली था। वहाँ पर कोई भी इंसान मौजूद नहीं था। रेन को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। अब वो भागकर पुलिस स्टेशन जाती है, जहाँ पर वो पुलिस को पूरी कहानी बताती है। उसके रिकॉर्ड्स को चेक करने पर पुलिस को पता चलता है कि वो पिछले एक साल से कहीं और नहीं बल्कि इटली में थी। वो पुलिस वालों को ये बताने की कोशिश करती है कि बाहर लगे OtherLife के पोस्टर्स उसकी मैं फाउंडर हूँ, लेकिन पुलिस को उस पर विश्वास नहीं हो रहा था। वो उन्हें बताती है कि मैं पिछले एक साल से एक जगह पर कैद थी, वो भी एक छोटा सा कमरा था। वो पुलिस को विश्वास दिलाने के लिए उन्हें उसी जगह पर लेकर आती है जहाँ वो पिछले एक साल से कैद थी। लेकिन जब वो पुलिस वालों के साथ वहाँ पहुँचती है तो वो जगह वैसी बिल्कुल नहीं थी जैसे कि वो यहाँ से छोड़ कर गई थी। वो पूरी तरह से हैरान थी कि आखिर अचानक से वो कमरा कहाँ गायब हो गया। पुलिस उसकी ये हरकतें देखकर उससे कहती है कि मुझे लगता है कि तुम थोड़ी बीमार हो, तुम्हें अपने घर जाकर आराम करना चाहिए। इतना कहकर पुलिस वाले वहाँ से चले जाते हैं। रन पूरी तरह से टूट चुकी थी। अब रन को अपना अपार्टमेंट याद आता है जहाँ वो पहले रहा करती थी। वो वहाँ पहुँचकर क्या देखती है कि वहाँ तो कोई और ही रह रहा है और वो लोग बिल्कुल अनजान है। इससे पहले कि रेन उन लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछवाती, तब तक वहीं पर वो सैम को देख लेती है। सैम जैसे ही रेन को देखता है, वो हँसते हुए उससे कहता है कि तुम चाहो तो मैं तुम्हें अच्छी जगह ले जा सकता हूँ। लेकिन इस बार रेन को सैम पर बिल्कुल विश्वास नहीं था। इससे पहले कि सैम रेन को पकड़ पाता, वो वहाँ से भाग निकलती है। वो वहाँ से भाग कर सीधा अपनी फ्रेंड यानी कि कैश के घर आ जाती है। वो जब कैश को अपनी पूरी सिचुएशन के बारे में बताती है, तब कैश रेन को बताती है कि पूरी दुनिया में तो कुछ और ही बात फैली हुई है। कैश कहती है कि सैम ने पूरी दुनिया में ये अफवाह फैला दी थी कि रेन ने कंपनी का आधा हिस्सा ले लिया है और अब वो इटली में रहती है। रेन उसकी सारी बातें सुनकर हैरान हो जाती है और फिर उसे पुलिस वालों की बात याद आती है कि रिकॉर्ड्स में यही मेंशन था। तभी कैश रेन के सामने एक बड़ा खुलासा करती है। वो उसे कहती है, डैनी, यानी कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड अभी भी ज़िंदा है, वो कभी मरा ही नहीं था, वो तो बस कोमा में गया था। दरअसल उसके मरने की अफवाह सैम ने फैलाई थी ताकि वो रेन को फंसा सके। कैश उसे बताती है कि डैनी अब बिल्कुल ठीक है। अब रेन बिना समय गवाए सबसे पहले डैनी से मिलने जाती है। यहाँ पहुँचते ही जैसे ही वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं, वो दोनों बहुत रोते हैं, जहाँ पर दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। अब कैश, रेन और डैनी तीनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं, जहाँ पर कैश उसे बताती है कि उसके न रहने पर पिछले एक साल में क्या क्या हुआ। वो उसे बताती है कि सैम इस आई ड्रॉप को आम लोगों तक भी बेच देता है और इसकी सप्लाई बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ चुकी है। तभी रेन कैश और डैनी से कहती है, क्यों ना तुम दोनों मिलकर सैम की पूरी सच्चाई पुलिस वालों को बता दो। इस पर कैश कहती है कि बोलने से कुछ भी नहीं होगा, हमें ये बात प्रूफ करनी होगी और इस वक्त हमारे पास उसके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं है, तो पुलिस के पास जाने के बाद तो छोड़ ही देनी चाहिए क्योंकि वो हम पर बिल्कुल विश्वास नहीं करेंगे। अब ये तीनों किसी भी तरह से प्रूफ निकालने की कोशिश करते हैं। एक दिन रात को डैनी और रेन दोनों सैम के ऑफ़िस पहुँच जाते हैं, जहाँ पर वो डेटा की खोजबीन करने लगते हैं। लेकिन तभी वहीं पर पायरॉन आ जाता है और वो इन दोनों को देखते ही अलर्ट का बस दबा देता है, क्योंकि वो भी पूरी तरह से सैम से मिला हुआ था। रेन और डैनी उसे मारना चाहते थे, लेकिन तब तक वहाँ बहुत सारी सिक्योरिटी आ जाती है। अब ये दोनों वहाँ से बचकर भाग निकलते हैं। रेन उससे कहती है, हमें एक बार फिर से इस काम की शुरुआत करनी होगी और केमिकल्स बनाने के लिए हमें कुछ न कुछ चीजों की जरूरत होगी और इसमें हमें प्रिंटर की भी जरूरत होगी। लेकिन इस वक्त उन दोनों का कहीं भी जाना खतरे से खाली नहीं था, क्योंकि सैम की सिक्योरिटी चारों तरफ़ अलर्ट हो चुकी थी। तभी रेन को याद आता है कि उसकी कुछ जरूरत की सामान उसके पिता के घर पे मौजूद है। अब रेन तुरंत ही गाड़ी को अपने पिता के घर की तरफ़ टर्न कर लेती है। रेन वहाँ पहुंचकर क्या देखती है कि इस वक्त उसके पिता घर पर नहीं है। वो फटाफट से अपना सारा काम खत्म करती है और सुबह होते ही उसके फादर आ जाते हैं, जो कि रेन को अपने सामने खड़ा देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। रेन अपने पिता को सैम की सारी धोखेबाजी के बारे में बताती है कि कैसे सैम ने उसका यूज़ किया। इस पर रेन के फादर कहते हैं कि मैं इन सारी चीजों में तुम्हारी मदद करूँगा, तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत हो तो मुझे जरूर बताना। अपने पिता की ये बातें सुनकर रेन तो और भी ज्यादा खुश हो जाती है।
वो समझ जाती है कि अब उसका काम और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। अब देखते ही देखते रेन ने OtherLife का एक और आई ड्रॉप तैयार कर लिया था और वो इसकी टेस्टिंग के लिए सबसे पहले अपने भाई के पास जाती है। उसे पूरा विश्वास था कि वो अपने भाई को कोमा से उठा देगी। वो अपने भाई की आंखों में जैसी आई ड्रॉप डालती है, हमें सडन चमत्कार देखने को मिलता है, यानी कि उसके भाई ने तुरंत आंखें खोल दी थी। वो थोड़ा सा नॉर्मल होने ही वाला था कि अचानक से फिर से उसे दौरे पड़ने लगते हैं। वो दर्द में तड़पने लगता है। अपना चाहते हुए भी रेन को उसे मारना पड़ता है। तभी रेन क्या नोटिस करती है कि अचानक से उसकी तबीयत बिगड़ रही है। वो बहुत ज्यादा परेशान होने लगती है और उससे अपनी इमेजिनेशन में पायरॉन नजर आता है, जो कि उससे चिल्ला चिल्ला कर कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। और फिर हमें यहाँ एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी का पता चलता है, यानी कि ये कि वो कभी Jail से भागी ही नहीं, वो तो अभी तक उसी चार दीवारी में ही कैद थी। रेन के साथ ये सब जो कुछ भी हुआ वो इसी अदर्स लाइफ की आई ड्रॉप का कमाल था और ये सब कुछ उसके साथ वर्चुअल दुनिया में हो रहा था। रेन को ये पता लगते ही वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। फिर वो अपने आप को खत्म करने का फैसला करती है। वो क्या देखती है कि वो पानी में डूब चुकी है और उसकी मौत हो चुकी है। तभी दूसरी तरफ सैम प्रोग्राम को बंद कर देता है और रेन की आंख खुल जाती है। वो ये देखकर हैरान थी कि वो अभी भी टेस्टिंग रूम में मौजूद है। अब वो सबसे पहले जाकर सैम से मिलती है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि सैम ने उसकी कंपनी को हथिया लिया है। तभी सैम उसे बताता है कि डैनी की डेड बॉडी अभी भी रखी हुई है, तुम उसका अंतिम संस्कार कर सकती हो। अब सबसे पहले रेन ने डैनी का अंतिम संस्कार किया और फिर सैम ने उसे अपने रूम में बुलाया। अब सैम उसे वहाँ से टेस्टिंग रूम में ले जाता है, जहाँ पर पिछले एक साल में उसके दिमाग पर क्या क्या असर हुआ वो उसे दिखाना चाहता था। वो उसे बताता है कि Jail से भागने में जब तुम कामयाब रही तो ये सारा असर तुम्हारे दिमाग के दूसरे हिस्से में हो रहा था और कहीं ना कहीं तुम्हारे दिमाग के अंदर बहुत सारे गेम चल रहे थे। वो बहुत ही ज्यादा खुशी से रेन को सब कुछ बता रहा था। वो रेन से कहता है कि मैं तुम पर एक और टेस्ट करना चाहता हूँ। रेन के मना करने के बावजूद भी सैम ने जबरदस्ती उसकी आंखों में आई ड्रॉप डाल दिया, जिसकी वजह से वो एक बार फिर से उसी लूप में फंस चुकी थी। लेकिन इस बार वो पूरी तरह से तैयार थी, क्योंकि उसे सैम पर बिल्कुल विश्वास नहीं था। उसे पता था कि वो कुछ भी कर सकता है। रेन ने इसका एंटीडोट पहले से ले रखा था। अब वो जल्द ही वर्चुअल दुनिया से निकलकर बाहरी दुनिया में आ जाती है और इस बार वो सैम को मजा चखाना चाहती थी। सैम उसे तुरंत नॉर्मल लाइफ में देखकर हैरान था। इससे पहले कि सैम रेन से कुछ सवाल पूछ पाता, रेन उस आई ड्रॉप को उठाकर सैम की आंखों में डाल देती है और सैम को भी उसी Jail में कैद कर दिया जहां पर वो पिछले एक साल से कैद थी। वो क्या देखती है कि इससे सैम की तबीयत बिगड़ती जा रही है। पायरॉन के कहने पर भी वो सैम को उस हालत से नहीं निकालती, क्योंकि रेन ये चाहती थी कि सैम भी इन सारी चीजों को फेस करे। वो पायरॉन को बताती है कि मैंने ये आई ड्रॉप इसलिए बनाया ताकि हम लोगों की नॉर्मल लाइफ में थोड़ी खुशियां भर सके और ये काम जबरदस्ती बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर कोई भी दिल से इसका यूज करना चाहता है तभी उस पर अप्लाई करना चाहिए। वो कहती है लेकिन सैम इसका दिन ब दिन मिस यूज करता जा रहा था। अब देखते ही देखते एक साल गुजर जाता है और रेन की लाइफ में बहुत कुछ चेंज हो जाता है। उधर सैम भी सजा काटकर वर्चुअल दुनिया से लौटकर नॉर्मल दुनिया में आ चुका था। नॉर्मल लाइफ में आने के बाद सैम को अपनी गलती का पूरी तरह से एहसास हो चुका था। वो समझ चुका था कि इस एक्सपेरिमेंट को जबरदस्ती किसी के ऊपर इम्प्लीमेंट करना कितना ज्यादा खतरनाक है। उसे अंदाजा हो चुका था कि रेन ने उस लाइफ में क्या क्या फेस किया होगा। सैम इन सारी चीजों के लिए रेन को सॉरी भी बोलता है और अंत में हम क्या देखते हैं कि रेन अपने फादर के साथ बहुत खुशी से रह रही है और फिर हम रेन को उसी बीच पर देखते हैं जहां वो सबसे पहले अपने भाई के साथ आई थी। वो अपने भाई के साथ एंजॉय किए गए सारे मोमेंट्स को मेमोराइज करती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें ये comment सेक्शन में जरूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching the video.